अरे वाह भाई वाह, क्या नजारा है। Roman Reigns and rock पूरी ब्लड लाइन के साथ रिंग में खड़े हैं ब्लड लाइन वाले जेस्चर के साथ। Okay hello chatters my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस video में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये smackdown के एपिसोड के बारे में, जो कि एक हिस्ट्री बनाने वाला आइकॉनिक एपिसोड था। और इस एपिसोड की स्टार्टिंग में ही हमको दिखता है कि जो rock है उन्होंने एंट्री मार ली है सॉल्ट लेक सिटी में, इस अरेना में, और आज rock शो पर आने वाले हैं। wwe ने पहले से ही जो फैंस हैं उनको हाइप करके रखा हुआ था शो के लिए। लेकिन शो पर जो सबसे पहली चीज होती है वो था Kevin Owens versus Dominik Mysterio का मैच, और ये एलिमिनेशन चेंबर में उतरने के लिए क्वालिफाइंग मैच था। यहाँ पर आर ट्रुथ भी आ जाते हैं और फिर से जो केविन ओवंस है उनको मिस समझ रहे थे, उन्होंने कंफ्यूजिंग बनाया था बहुत बहुत ज्यादा अपने लिए चीजों को। मैच में कुछ मूवमेंट्स आते हैं जहां पे कह, कह सकते हैं केविन ओवंस को पूरी उनके लिमिट्स तक लेके गए डोमिनिक मिस्टीरियो उनके स्प्लैश के बाद, और स्प्लैश मारने के बाद, कैनन बॉल मारने के बाद भी उन्होंने किक आउट किया। डोमिनिक के 619 के ऊपर भी वो किक आउट कर देते हैं। अब मैच में डोमिनिक मिस्टीरियो सोच रहे हैं कि भाई आर ट्रुथ यहाँ पे खड़ा ही है तो उससे चेयर मांग लेता हूँ। आर ट्रुथ गए, चेयर लेके आए, लेकिन वो उस चेयर के ऊपर खुद ही बैठ गए। इसकी वजह से फिर उनको डिस्ट्रैक्शन हो गई और केविन ओवंस ने अपना पॉप अप पावर बॉम्ब को मार के इस मैच में विक्ट्री ले ली और वो अपना स्पॉट जो सिक्योर कर चुके हैं एलिमिनेशन चेंबर के मैच के लिए। आर ट्रुथ देख के बहुत खुश हैं और शायद ये चीज आप नोटिस नहीं करोगे, लेकिन जैसे जैसे एलिमिनेशन चेंबर के अंदर सुपरस्टार्स उतर रहे हैं भाई, इस बार का एलिमिनेशन चेंबर बहुत ज्यादा धांसू होने वाला है। इसके बाद हमको शो पर देखते हैं बैक स्टेज से कि Roman Reigns ने भी शो पर अपनी एंट्री मार ली है और Roman Reigns कुछ ज्यादा ही खुश है, मतलब बहुत ज्यादा खुश है Roman Reigns. वो उतरे अपनी एसयूवी से और उसके बाद उन्होंने जिमी उसो को हक किया। Roman Reigns और पूरी bloodline excluding the Rock वो जो है निकल के आते हैं वहां से, क्योंकि अभी जो शो पर चीज Roman Reigns एंड rock के बीच दिखानी थी शो पर वो बाकी थी। नेक्स्ट हमको शो पर टिफनी वर्सेस जेलिना वेगा के बीच मैच दिखता है और ये भी एलिमिनेशन चेंबर के लिए था। टिफनी को इस समय wwe पुश के ऊपर रख रही है और आगे जाके उनका जो करियर है बहुत चमकने वाला है, वो अभी देख के ही क्लियर पता चल रहा है और इसलिए वो ये वाला जो मैच है उसको भी जीत जाती है। बैक स्टेज से एजे स्टाइल्स का भी सेगमेंट था और ये मतलब जिंदगी में अगर कोई एक ऐसा मैंने चांटा देखा हो जिससे शायद मुझे सबसे ज़्यादा सेटिस्फैक्शन हुई होगी तो उस लिस्ट में कहीं ना कहीं मैं एजे स्टाइल्स के चांटे को भी रखूंगा टॉप पे, जो कि आज उन्होंने ल्यूक गैलोस को मारा। इसलिए नहीं कि ल्यूक गैलोस को मारा, इसलिए कि हाश एजे स्टाइल्स का कोई लेना देना नहीं है ओसी के साथ। और ल्यूक गैलोस को गुस्सा आया था कि भाई अगर तेरे अलावा कोई और ये बंदा होता तो मैं अच्छे से बताता कि मैं उसकी क्या हालत करता। मतलब एजे स्टाइल्स ने बता दिया भाई तुम जाओ, तुम अपना काम करो, मिशन और कार्ल एंडरसन सब वहां पर है, लेकिन एजे स्टाइल्स को किसी से फर्क नहीं पड़ रहा। सिंगल्स रन ही वो उनका लेके जाने वाले हैं। और आज जिस तरीके से उन्होंने जैकेट भी पहनी हुई थी ब्लैक वाली, भाई बहुत ज्यादा वो बैड एस लग रहे थे। इसके बाद शो पर आता है एक tag team match Authors of Pain का, और एक तरीके से यही बोल सकते हो कि जो स्क्वॉश मैचेस हैं वो अभी ऑथर्स ऑफ पेन के लिए होने वाले हैं। एक एमएन रेजार ने भाई क्या मस्त अपना एक जो उनका वो सुपर कोलाइडर जो वो ऐसा करके मारते हैं फिर पटकते हैं, वो तो कमाल ही है।
एंड में पावर बॉम्ब और नेक ब्रेकर को मिक्स करके उन्होंने लगाया और इस तरीके से मैच में उन्होंने विक्ट्री ले ली है। साथ में पॉल एलरिंग और स्कारलेट बूड्रो और कैरन क्रॉस से सारे होते ही हैं। तो फाइनल टेस्टमेंट इस तरीके से अपना जो टेस्ट है वो दिखा रहे कि क्या टफ कंपटीशन वो देने वाले हैं। और अगर ऐसे ही इन्होंने बिल्ड कर लिया ना, मतलब रेसलमेनिया तक जाके, तो रेसलमेनिया के बाद मुझे लग रहा है कुछ बहुत खतरनाक फैक्शन एक होगी smackdown के ऊपर, जिसका नाम होगा फाइनल टेस्टमेंट। इसके बाद गाइस शो पर हमको दिखता है ब्लड लाइन का बैक स्टेज से कि ऐसा बताया जा रहा है हमको कि Roman Reigns और rock इस इस कमरे के अंदर, इस लॉकर रूम के अंदर है। और भाई क्या वीआईपी ट्रीटमेंट चल रही है उनके लिए, कभी छोटे छोटे ग्लास ले, लेके जाए जा रहे हैं वहाँ पे, कभी खाना जा रहा है, कभी कुछ जा रहा है, मतलब कि Roman Reigns और rock की पूरी खातिरदारी हो रही थी। और wwe show पर ऐसे बिल्कुल चिपका के रखते कि जाओ कहीं मत, अभी Roman Reigns और rock आने वाले हैं शो पर। इसके बाद आता है अगला मैच एलिमिनेशन चेंबर के लिए qualifying match, Logan Paul versus the Miz के बीच में। आपको पता है इनके बीच में हिस्ट्री है बहुत ज्यादा, और लोगन पॉल के लिए पहली बार था कि उन्होंने smackdown के शो पर कंपीट किया। तो ये उन रेयर मौकों में से कि जब लोगन पॉल आज शो पर रेसल करने वाले थे। एक बिल्कुल वैसा परफेक्ट मैच था जहां पे लोगन पॉल अपने हील टैक्टिक्स का यूज कर रहे हैं, मिस क्राउड में काफी काफी <laughs> मिस क्राउड में काफी ज्यादा ओवर है। आ, हमने वो वाला स्पॉट देखा वहाँ पे ब्रास नकल वाला, फिर से लोगन पॉल उसकी तैयारी कर रहे होते हैं पूरी। वैसे फायदा वो किसी काम आया नहीं, मिज उल्टा उसको यूज करना चाह रहे थे तो रेफरी ने भी वो करने से उनको रोक दिया। एंड में वन लकी पंच उन्होंने मारा और पता नहीं रिवर्स करके उन्होंने स्कल क्रशिंग फिनाले मारा, क्या मारा, कुछ अजीब सा तो वो था, पिन कर दिया उन्होंने मिज को इस मैच में। और अब लोगन पॉल का भी जो स्पॉट है वो एलिमिनेशन चेंबर के लिए कंफर्म हो गया। तो देख रहे हो भाई, जो स्टार पावर उस मैच की है वो और बढ़ रही है, और साथ साथ इतने अलग अलग सुपरस्टार एल नाइट, ड्रू मैकेंटायर ये सब हैं, तो भाई पता नहीं क्या करने वाले हैं इस मैच के अंदर ये। नेक्स्ट हमको बैक स्टेज से निक ऑल्डिस और ब्रॉन ब्रेकर भी दिखते हैं, और ब्रॉन ब्रेकर के साथ जेड कारगिल भी होती है। तो यहाँ पे इनके बीच में कुछ कॉन्ट्रैक्ट वगैरह वाला सीन चल रहा था। तो wwe इस बात को बड़ा स्मार्ट तरीके से फैंस के दिमाग में हमेशा रखती है कि भाई देखो ऐसा भी कुछ चल रहा है, भूलना मत किसी चीज को। तो ये जो छोटे छोटे wwe बैक स्टेज से एंगल डाल के स्टोरी लाइन प्रोग्रेशन इस समय कर रही है, वो चीज देख के बहुत बढ़िया लग रहा है। बैक स्टेज से एक और चीज हमने देखी, और ये भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, भले ही कुछ सेकंड्स का ये मूवमेंट था, ग्रेसन वॉलर और पॉल हेमन साथ में हैं और ये साथ में हैं, कुछ बातें कर रहे हैं। अभी आपको पता है ग्रेसन वॉलर इफेक्ट होने वाला है एलिमिनेशन चेंबर में, जहां पर Seth Rollins and Cody Rhodes guest होंगे, तो वो बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज है। आज वैसे पूरे शो की ना पूरी कैसे मैं पूरे सुबह उठ के पूरी वीडियो बनाता हूँ, ये सब करता हूँ, इसकी कैसे शो देखता हूँ, क्या सब कुछ है वो पूरा बीटीएस जो आप कहते हैं भाई कैसे करते हो सब बताना, तो आज व्लॉग चैनल पर वीडियो आ जाएगी, तो उसके लिए भी स्टे ट्यून्ड। नेक्स्ट चीज होती है शो पर नेओमी और एल्बा फायर के बीच में मैच, और ये नेओमी को विक्ट्री दे दी इन्होंने। नेओमी की एंट्रेंस वैसे आज मैंने बड़े सही तरीके से देखी, तो अच्छी और यूनिक लग रही थी। वैसे ग्लो वाली हमेशा ही रहती है, लेकिन अब वो जो N A O M I करके उनकी एंट्रेंस होती है वो देख के थोड़ा अच्छा लग रहा था। और अभी तो उनके मुझे लग रहा है wwe में दिन अच्छे होंगे, क्योंकि रूठ ही भी गई थी वो wwe से, तो मनाने के लिए उनको अच्छी तरीके से बुक तो करना पड़ेगा। इसके बाद गए शो पर हमको बैक स्टेज से डकोटा काई और बेली भी दिखती है, और बेली अभी ट्रस्ट नहीं कर पा रही डकोटा काई के ऊपर। वो कहते हैं मैं अप्रिशिएट कर रहा हूँ तुमने बोले जो भी कुछ किया पिछले हफ्ते, लेकिन मेरे को तुम पे भरोसा करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो जो एंगल है wwe दिखा रही है कि ये जो जापानीज लोग हैं वो तो अलग हो गए हैं पूरी तरीके से, लेकिन डकोटा काई भी अपना स्पॉट ढूंढ रही है और वो कहाँ पर है, क्या वो उनकी साइड है इसकी साइड है, ये स्टोरी डब्ल्यू डब्ल्यू डैमेज कंट्रोल के अंदर अभी चला रही है। इसके बाद गाइस शो पर हमको निक ऑल्डिस वेलकम करते हैं ब्रॉन ब्रेकर का और उन्होंने बोल दिया कि ये न्यूएस्ट सुपरस्टार है smackdown के रोस्टर के, तो यानी कि आज ऑफिशियली फाइनली सब कुछ पता चल गया कि ब्रॉन ब्रेकर जो है smackdown का पार्ट है। तो ये जो बहुत टाइम से डब्ल्यू डब्ल्यू ने लटका के रखा था, मैं कहूँगा कि चलो ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू ने अच्छे से अनाउंसमेंट कर दी और अब जो है ब्रॉन ब्रेकर smackdown में तहलका और बहुत धमाल मचाने वाले हैं। अब बात करते हैं गाइस हम लोग शो के मेन इवेंट की, और मेन इवेंट में आज Roman Reigns एंड rock एक साथ रिंग में होने वाले थे। Roman Reigns की शाही तरीके से एंट्री होती है सोलो सिकोवा के साथ, पॉल हेमन के साथ, जिमी ऊसो के साथ। Roman Reigns रिंग में आकर बोलते हैं कि मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल ऑनेस्ट तरीके से बात करना चाहूंगा, और वो इडियट्स बोल देते हैं पूरे क्राउड को जब तुम एक साथ इस तरीके से मिलके यहाँ पे ऐसी हरकतें करते हो। उसके बाद बोलते हैं कि आज बहुत बड़ी रात होने वाली है और मैं नहीं चाहता कि तुम इसको किसी भी तरीके से बर्बाद करो। जब rock, जब मेरा कजन बाहर निकल के आएंगे एंड then वो बोलते हैं कि हम अगर कोई बात बोल रहे हैं ना, हम जो कोई चीज कह रहे हैं तो वो ऐसे ही नहीं बोली जा रही, उसके पीछे पर्पस है, उसके पीछे मीनिंग है। वो चीज समझने के लिए जो क्राउड है वो इतना, इतना स्मार्ट नहीं है, ऐसा Roman Reigns बिलीव करते हैं और बोलते हैं कि आज जो है हिस्ट्री लिखी जाने वाली है। जब Roman Reigns ने बोला तो उसके बाद वहां पर क्राउड जो है कोडी वाले चैंट्स कर रहा था। ऑब्वियसली कोडी के लिए बहुत ज्यादा सपोर्ट है तो वाले चैंट होने थे। अभी इसके बाद भी चैनल पर एक वीडियो आने वाली है, वो तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, तो उसके लिए स्टे ट्यून्ड। Roman Reigns आगे आते हुए बोलते हैं कि जो भी सब हुआ है इसको हम फिक्स कर देंगे और आज वो रात है जो हम कह सकते हैं कि rock जो है मेंबर है bloodline का। ये बात ही अपने आप में सुनना रोमन, रो, ये बात ही सुनना Roman Reigns के मुंह से कि वो बोल रहे हैं कि rock bloodline में है, बहुत ज्यादा ये मतलब ऐसा मोमेंट है कि अरे यार यही चीज तो हम देखना चाह रहे थे। कहाँ Roman Reigns वर्सेस rock की जो डायरेक्शन है वो ऐसी ट्विस्ट हुई कि दोनों सेम पेज के ऊपर आ चुके हैं। और जैसे ये बात Roman Reigns ने बोली, rock का थीम सॉन्ग हिट होता है। भले ही कितना ही बोल लो rock के लिए नेगेटिव रिएक्शन है, उनको लोग पसंद नहीं कर रहे, ये हो रहा है वो हो रहा है, rock का जब थीम सॉन्ग हिट होगा तो क्राउड उनके लिए चीयर करेगा, क्राउड उनके लिए आज भी चीयर करता है। rock बाहर निकल के आते हैं और भाई क्या गोल्डन वाली बिल्कुल चमचमाती हुई उन्होंने अपनी जो टैंक टॉप बोलो वेस्ट बोलो वो पहनी थी, और यहाँ से उन्होंने बताया था कि उनका जो परसोना है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है, वो वो वाले rock नहीं रह गए, पीपल्स चैंपियन भले अपने आप को बोल रहे हैं लेकिन वो वो काम नहीं करने वाले जो कि फैंस पसंद कर रहे हैं। और जब rock ने ऐसे बिल्कुल क्लोज करके अपना ऐसा कैमरा एंगल से शॉट देगा तो भाई लिटरली आप rock के गूज बम्स वहां पर देख सकते हो। अब इसके बाद क्या होता है, डब्ल्यू डब्ल्यू ने परफेक्ट देखा भाई यहाँ पे बिल्कुल हाइप चली, पीक चल रहा है, चलो यहाँ पे कमर्शियल डाल देते हैं। बीच में कमर्शियल आया, उसके बाद कमर्शियल जाता है तो rock खड़े होते हैं रिंग में अंदर Roman Reigns के साथ, और rock आके सबसे पहले तो बताते हैं कि आज जो है सारे रिकॉर्ड टूट चुके हैं, इतने सारे लोग यहां पर आए, मतलब ऑल टाइम अटेंडेंस का जो रिकॉर्ड है वो सॉल्ट लेक सिटी के अंदर नहीं बल्कि हर जगह पे बन चुका है। और इसके बाद उन्होंने आके जो है रोस्ट करना शुरू कर दिया। पहले तो उन्होंने बोला कि सब एक साथ आके बड़ी बात है, उसके बाद उन सारे लोगों को एक साथ इडियट स्टूपिड सब कुछ उन्होंने कॉल कर दिया। देन Roman Reigns यहां पर बोलते हैं कि फाइनली कुछ ऐसा हो रहा है जो कि जो कि तुम्हारे लिए अच्छा है। तुम अपने आगे वाली जनरेशन को कुछ बता सकते हो, अपनी बीवियों को कुछ बता सकते हो, क्योंकि वो rock को विटनेस कर रहे हैं। यहाँ पे बोलते हैं finally the Rock has come back to Salt Lake City. और जब उन्होंने ये बोला तो भले ही क्राउड कितना ही बू करे rock को, साथ में वो बोल रहे थे। इससे हमको rock की जो पॉपुलैरिटी है उसका पता चल जाता है। इतना ही नहीं, रॉकी के चैंट्स भी लग रहे थे, रॉकी रॉकी के चैंट्स लग रहे थे। और जब rock ने सुना तो rock थोड़े से कंफ्यूज हो गए कि हैं भैया अभी तक तो ये कुछ अलग ही चल रहे थे, बातें मेरे बारे में कुछ और ही बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर रॉकी वाले चैंट लग रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि rock का इन चीजों के ऊपर कोई पॉजिटिव असर पड़ने वाला है। वो बोलते हैं कि rock की जो साइड है ना वो तुम अब देख रहे हो और इस साइड तुम्हारी वजह से ही निकली है। वहां पे वो किसी को एक फैट गाय भी बोल देते हैं, कहते हैं तुम्हारे हाथ में था रेसलमेनिया का biggest main event Roman Reigns versus the Rock का, लेकिन तुम लोगों ने we want कोडी ऐसा करके जो उन्होंने मतलब मजाक उड़ाते हुए वहां पर क्राउड को बोला, कह रहे तुम इतने स्टूपिड हो, उस टॉयलेट सीट पर बैठ के जो तुमने ट्वीट्स किए हैं, तुमने जो ये जो हमारा मैच है जो आइडियाज को फ्लश कर दिया, मतलब कहते हैं कि भाई तुम में दिमाग ही नहीं, गधे हो बिल्कुल, तुम इस तरीके के मैच को देख रहे हो, तुमको ये बातें समझ में भी नहीं आने वाली। चलो मैं तुमसे पूछता हूँ कि ये स्टोरी क्या है, स्टोरी है क्या? Roman Reigns मेरा cousin already last year Cody Rhodes को हरा चुका है रेसलमेनिया में। अब अचानक से उस बंदे को दोबारा से रीमैच चाहिए, यानी कि rock को बिल्कुल भी ये देख के सही लग रहा है कि कोडी रोड्स अपने आप को कैसे घुसेड़ रहा है बीच में, थोड़े और हीट लेने के लिए उन्होंने सुपर बॉल के वहां के जो रेफरेंसेस हैं उसको डाला ताकि क्राउड की तरफ से थोड़ी और हीट जनरेट हो। Rock कहते हैं तुमको ये समझ में भी नहीं आने वाला क्योंकि तुम ऑलरेडी हो कोडी क्राई बिचेस, ये उन्होंने बोला तो क्राउड का फिर वहां पर रिएक्शन आता और अपने जो वर्ड्स है उसमें क्राउड को और ज्यादा उल्टा सीधा बोलना rock के अपने प्रोमो के साथ और ज्यादा शुरू हो रहा था। फिर साथ में वो बोलते हैं कि भाई rock अपनी, सुनना ध्यान से, rock अपनी पूरी पावर्स का यूज करेगा कि कोडी जैसे जा रहा है उस मैच में उतरने वैसे ही वो बाहर आएगा, यानी कि एक लूजर की तरह। यानी rock बिल्कुल भी नहीं देख सकते भाई कि Roman Reigns के सामने कोडी रोड्स जीत रहा है। और उसके बाद वो बोलते हैं इफ यू स्मेल करके जब उन्होंने बोला तो क्राउड भी उनके साथ बोला था, लेकिन वो रुक गए। बट उसके बाद बोलते हैं तुम अभी डिजर्व ही नहीं करते मेरे साथ बोलना। बट then वो बोलते हैं if you smell what the bloodline is cooking, यानी अपने कैच फ्रेज में भी चेंज डाल के उन्होंने ऑफिशियली बता दिया कि आज वो पार्ट बन चुके हैं ब्लड लाइन का। एंड then Roman Reigns और पूरी ब्लड लाइन के साथ rock ऐसे वाला जेस्चर करते हैं और ये वो एक आइकॉनिक फ्रेम हमको मिला smackdown से जिसको हमेशा के लिए ही याद रखा जाएगा। बहुत बड़ी फील बना दी है इन लोगों ने मिलकर रेसलमेनिया की। अभी चैनल पर आगे भी वीडियो आने वाली तो उसके लिए स्टे ट्यून्ड। आज का smackdown आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आप समझ ले लेगी।